उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे तरीके से होंगे, सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे और पढ़ाई ध्यान से, ढंग से, मेहनत से कर रहे होंगे। तो आइए हम फिर से अपनी NCERT की सीरीज जिसको हमने डिसकंटिन्यू कर दिया था, आज से पुनः प्रारंभ करें। तो आज हम देखते हैं कि आज हम इसमें पढ़ेंगे NCERT भूगोल, ये क्लास सिक्स का है, इसका ये Part-2 है। Part-2 में चैप्टर वन को ही हम फिर से आगे कंटिन्यू करेंगे। चैप्टर वन का नाम है saurmandal में पृथ्वी, यानी कि earth in the solar system. तो सोलर सिस्टम या पृथ्वी, यानी कि पृथ्वी क्या है और सौरमंडल आखिर क्या है। तो सौरमंडल है तो इतना तो पक्का है कि पृथ्वी से सौरमंडल बड़ा है। तो सौरमंडल आखिर है क्या, उसको हम समझते हैं सबसे पहले। तो सौरमंडल क्या है, सौरमंडल को इंग्लिश में कहते हैं सोलर सिस्टम। सौरमंडल जो है ना दो शब्दों से मिलकर बना है, जैसा कि आपको इसमें दिख रहा होगा। एक है सौर, सौर जो कि यूनानी भाषा के सोल से बना है, और दूसरा है मंडल, मंडल यानी कि समूह। सोल का मतलब होता है सूर्य से संबंधित, यानी कि सूर्य से संबंधित समूह जो है वही क्या है, सौर मंडल है। यानी कि अगर आप इसको लिखना चाहे, आपके सामने एक प्रश्न है, सौर मंडल किसे कहते हैं या किसे कहा जाता है, तो इसका उत्तर होगा कि सूर्य तथा सूर्य से संबंधित खगोलीय पिंडों के समूह को सौरमंडल कहा जाता है। तो अब आपके दिमाग में फिर से एक प्रश्न उपजा होगा कि खगोलीय पिंड हम कि ऐसे कौन-कौन से खगोलीय पिंड हैं जो कि सौर मंडल में शामिल हैं, यानी कि सूर्य से संबंधित खगोलीय पिंडों में कौन-कौन से पिंड आते हैं, तो यानी कि इसमें क्या-क्या आता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि खगोलीय पिंड आखिर होता क्या है। कि खगोलीय पिंड वह सभी पिंड जो अंतरिक्ष में चमकते हुए हमें दिखाई पड़ते हैं वो क्या है, खगोलीय पिंड है। जैसे हमारी पृथ्वी भी एक खगोलीय पिंड है। तो खगोलीय पिंड की अगर बात करें तो इसमें कौन-कौन से खगोलीय पिंड हैं, तो सबसे पहला है आपका, सूर्य के अलावा की बात कर रहे हैं, ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह और इसके बाद है उल्का पिंड, उल्का पिंड। ठीक है, ये चार तरह के पिंड शामिल हैं सूर्य से सौर मंडल में। तो चार तरह के, एक तो तारा भी है, तारा एकमात्र सूर्य है। तो अब हम इसके बारे में एक एक करके जानते हैं। तो इसके बारे में एक एक करके सबसे पहले किसके बारे में जानेंगे हम, तो सूर्य के बारे में। तो सूर्य को थोड़ा जानते हैं, एकदम बिल्कुल संक्षेप में सबके बारे में हम लोग इसमें जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे सूर्य के बारे में। सूर्य क्या है? तो सूर्य की सबसे पहली विशेषता क्या है कि ये सौर मंडल का क्या है, मुखिया है। सौर मंडल का मुखिया है। जैसे देखो, सौर मंडल को आप सौर परिवार भी कह सकते हो, यानी कि सोलर फैमिली भी कह सकते हो। तो एक जैसे एक परिवार का एक हेड होता है, उसी तरीके से ये सूर्य जो है ये सौर मंडल का हेड है, यानी कि मुखिया है। उसके बाद अगर बात करें तो सौर मंडल जैसे ही मुखिया है तो ये क्या करता है कि इसके पास एक खिंचाव बल है, यानी कि जिसको कहते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये सभी ग्रहों को अपने साथ कनेक्ट किए रहता है, यानी गुरुत्वाकर्षण बल इसके पास बहुत अधिक है। दूसरी अगर इसकी बात करें तो ये गर्म गैसों का गोला है, गर्म गैसों का गोला है। गर्म गैसों का गोला होने के कारण ये पूरे सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है, ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है। अब स्रोत क्या होता है, यानी कि सोर्स क्या होता है, इसको भी समझिए जरा। एकमात्र स्रोत है। अब ये स्रोत यानी कि सोर्स, सोर्स मतलब होता है कि जिससे हमें कोई चीज़ मिलती है, जैसे प्रकाश का सोर्स, जैसे लाइट है, लाइट से हमें प्रकाश मिलती है, तो लाइट का प्रकाश का स्रोत क्या हो गया, क्या हो गई, लाइट हो गई, यानी ट्यूबलाइट या फिर बल्ब, ये सब क्या है, प्रकाश के स्रोत हैं। उसी तरीके से सूर्य जो है ना पूरे सौर मंडल में प्राकृतिक प्रकाश का एकमात्र स्रोत है, और ऊष्मा का भी एकमात्र स्रोत क्या है, सूर्य ही है। इसके बाद अगर बात करें चौथी चीज़ कि सूर्य से पृथ्वी की अगर दूरी की तुलना करें तो सूर्य से सूर्य से पृथ्वी की दूरी है, पृथ्वी की दूरी है कितनी? लगभग लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर, पंद्रह करोड़ किलोमीटर, किलोमीटर, ठीक है जी, किलोमीटर है। यानी कि सूर्य से, यानी कि सन से अर्थ का जो डिस्टेंस है वो लगभग कितना है? 15 करोड़ किलोमीटर। यानी इसका मतलब क्या हुआ, लगभग क्यों लगा हुआ है, यानी कि अबाउट 15 करोड़ किलोमीटर क्यों कहा गया है, क्योंकि ये जो है ना पोलर रीजन पे, पोल पे जा कम है और इक्वेटर से ज़्यादा है, इसलिए इसको लगभग बताया गया है। पोल क्या होता है, इक्वेटर क्या होता है, आगे आने वाली वीडियो में आप जान पाएंगे। तो अभी फिलहाल आप इतना जानिए कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर है। उसके बाद अगर बात करें तो ये मुख्य जो है ना, ये आपको जानना है। और अगर बात करें सूर्य से पृथ्वी तक जो प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश, सूर्य का का प्रकाश, इसको हम इंटरेस्टिंग फैक्ट में जानेंगे, यानी कि महत्वपूर्ण जो तथ्य है, इंटरेस्टिंग फैक्ट है, उसको हम जानेंगे। अब इसके बाद हम बात करते हैं ग्रह। ग्रह की अगर बात करें तो ग्रह को इंग्लिश में हम कहते हैं प्लेनेट। प्लेनेट, प्लेनेट एक ग्रीक भाषा का वर्ड है प्लेंटाई, प्लेंटाई से बना है। प्लेंटाई का मतलब होता है घूमने वाला, घूमने वाला। यानी कि अगर बात करें ग्रह किसे कहते हैं तो निश्चित कक्षा में, कक्षा में, निश्चित कक्षा में सूर्य के चारों तरफ, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड को, चारों ओर चक्कर लगाने वाले, चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड को ग्रह कहा जाता है। खगोलीय, खगोलीय पिंड को, पिंड को ग्रह कहा जाता है, कहा जाता है। ठीक है जी, यानी कि अब अगर बात करें हम लोग कि निश्चित कक्षा में सूर्य के चारों ओर, तो अब एक ये बात आई होगी कि कक्षा क्या है, तो सूर्य है, सूर्य के चारों ओर जो ऐसे दीर्घवृत्तीय यानी कि बड़े से वृत्त यानी कि सर्कुलर जो ये एक रास्ता है उसी को क्या कहते हैं, कक्षा कहते हैं। तो तो सूर्य से दूरी के अनुसार यानी ग्रहों की संख्या की अगर बात करें तो ग्रह कितने हैं, आठ हैं। तो ग्रह आठ है, तो ग्रह का वर्गीकरण, ग्रह को आप दो तरीके से जान सकते हो। तो पहला पहला तरीका होगा सूर्य से दूरी के अनुसार, सूर्य से दूरी के अनुसार, सूर्य से दूरी के अनुसार अगर ग्रह की बात करें तो इसमें आठ ग्रह हैं। सबसे पहले है बुध, फिर है आपका शुक्र, फिर है पृथ्वी, पृथ्वी के बाद है आपका मंगल, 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 और उसके बाद है आपका बृहस्पति, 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 बृहस्पति के बाद है शनि, शनि के बाद है यूरेनस, यूरेनस, और यूरेनस के बाद है नेपच्यून, नेपच्यून, नेपच्यून। ठीक है, अब देखिए यहाँ कि ये जो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल है, ये पृथ्वी के जैसे दिखने में है, तो इसलिए इसे कहते हैं पार्थिव ग्रह। इसको कहा जाता है पार्थिव ग्रह, यानी कि अर्थन प्लेनेट, पार्थिव ग्रह। और बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून ये बृहस्पति की तरह दिखने में है, इसलिए इसको कहते हैं जोवियन ग्रह, जोवियन ग्रह। ठीक है जी, तो इस तरीके से आपने ये देखा। अब आगे की अगर हम लोग बात करें तो आगे ग्रह जो है ना, आकार के अनुसार अगर ग्रह के का वर्गीकरण हम लोग करें, यानी कि ग्रह का क्रम देखें, कौन सा सबसे बड़ा है, कौन सा सबसे छोटा है, तो इस क्रम में सबसे पहले आएगा बृहस्पति।
आकार के अनुसार ग्रह, आकार के अनुसार, आकार के अनुसार ग्रह। तो सबसे पहला ये हम लोग करेंगे घटते क्रम में। घटते क्रम मतलब कि सबसे बड़ा से सबसे छोटे क्रम में हम लोग जानेंगे आकार के अनुसार। तो सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, बृहस्पति के बाद आता है नंबर शनि, शनि, शनि के बाद है यूरेनस, यूरेनस, फिर है नेपच्यून, नेपच्यून, और इसके बाद पांचवें नंबर पे आता है पृथ्वी, और पृथ्वी से छोटा है शुक्र, पृथ्वी से सॉरी नहीं ठीक है, पृथ्वी से छोटा है शुक्र, और शुक्र के बाद है मंगल, और सबसे छोटा ग्रह है बुध। ठीक है जी। अब ये देखिए सबसे बड़ा क्या है बृहस्पति, फिर है शनि, फिर है यूरेनस, फिर है नेपच्यून, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध। यानी कि ये देखिए बृहस्पति, फिर उसके बाद है आपका शनि, फिर उसके बाद यानी कि इसको अगर आप इस तरीके से समझे तो ये जानते होंगे कि ये बड़े होने का चिन्ह है। तो सबसे बड़ा है बृहस्पति, बृहस्पति से छोटा है शनि, यानी कि शनि से छोटा है यूरेनस, यूरेनस से छोटा है नेपच्यून, और नेपच्यून से छोटा है छोटी है हमारी पृथ्वी, और पृथ्वी से छोटा है शुक्र, और शुक्र से छो, छोटा ग्रह है मंगल, और मंगल से भी छोटा है बुध, यानी कि बुध सबसे छोटा ग्रह है। इसके बाद अगर बात करें ग्रह के बाद, ग्रह में जो सबसे अनोखा ग्रह है वह है पृथ्वी, क्योंकि हमारा टाइटल ही है इस चैप्टर का saurmandal में पृथ्वी। तो हम जानते हैं पृथ्वी के बारे में। तो पृथ्वी क्या है, तो पृथ्वी के बारे में जानते हैं। तो पृथ्वी एक ग्रह है जो कि सूर्य के चारों तरफ क्या करती है, चक्कर लगाती है। एक अपने निश्चित कक्षा में, इसके एक निश्चित कक्षा है, उसी में ये चक्कर लगाती है। तो पृथ्वी के बारे में हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए आपका धन्यवाद, पूरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।